नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे इलेक्ट्रिशियन थ्योरी के 1500 एमसीक्यूज सीरीज का ऑनलाइन टेस्ट नंबर उनचास के बारे में। 48 पहले अपलोड हो चुके हैं, जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से देख लेना अगर अभी तक नहीं देखे हो तो, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें अपन ने 1350 तक के क्वेश्चन देख लिए थे। आज के इस वीडियो में अपन आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे, तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह सौ इक्यावन है, एक तुल्यकालिक मोटर निम्नलिखित में से किस अवस्था में सोपान कर्षण में विफल होगा? ऑप्शन ए दे रखा शून्य बार जड़त्व, बी दे रखा निम्न घर्षण, सी दे रखा अत्यधिक भार, डी दे रखा सामान्य क्षेत्र उत्तेजन। तो इनमें से एक सिंक्रोनस मोटर किस अवस्था में सोपान कर्षण में विफल होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा अत्यधिक भार पर। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से कौन सी डीसी जनित्र की सतत हानि नहीं है? इनमें से सतत हानि कौन सी नहीं है डीसी जनित्र की? ऑप्शन ए दे रखा शंट क्षेत्र हानि, बी दे रखा ताम्र हानि, सी दे रखा लोह हानि, डी दे रखा यांत्रिक हानि। तो इनमें से डीसी जनित्र की सतत हानि कौन सी नहीं है, नहीं को बताना है। फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों डीसी जनित्र की सतत हानि ताम्र हानि सतत हानि नहीं है। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है परिवर्तन पर डीसी मोटर में खाली स्थान होगा अनंत प्रतिरोध, शून्य प्रतिरोध, उच्च प्रतिरोध या निम्न प्रतिरोध। तो स्टार्टिंग में डीसी मोटर में प्रतिरोध कितना होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों स्टार्टिंग के समय डीसी मोटर में निम्न प्रतिरोध होगा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है डीसी आपूर्ति प्रणाली पर आधारित दिष्टकारी में आमतौर पर चोक की तुलना में संधारित्र निवेश निस्पंदक अर्थात कैपेसिटर इनपुट फिल्टर को अधिमान्यता दी जाती है, क्योंकि ऑप्शन ए दे रखा चोक दोषों को रोक सकता है, बी दे रखा चोक सस्ता होता है, सी दे रखा चोक खुले परिपथ को रोक सकता है, डी दे रखा चोक महंगा होता है। तो इनमें से डीसी आपूर्ति प्रणाली पर आधारित रेक्टिफायर होते हैं उनमें आमतौर पर चोक की तुलना में संधारित्र अर्थात कैपेसिटर इनपुट फिल्टर को अधिमान्यता दी जाती है। इसका मुख्य कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि चौक बहुत महंगा होता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्नलिखित में से किस मशीन के लिए घूर्णन चुंबकीय क्षेत्र की अवधारणा अच्छी है? अल्टरनेटर, डीसी मोटर, प्रेरण मोटर या ट्रांसफार्मर। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा फटाफट से बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, induction motor. Correct answer क्या होगा? Option number C. चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, दोष के हानि से लेकर कुंडली के ऊर्जायन के क्षय तक के समय को क्या कहा जाता है? आर्कन काल, पराचालन काल, भंजन काल या रक्षण काल। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों उसे कहा जाता है रक्षण काल। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, साठ माइक्रो एम्पियर की धारा मिली एम्पियर में कितनी होगी? साठ माइक्रो एम्पियर धारा को मिली एम्पियर में बताना है, मिली एम्पियर में कितनी होगी? तो फटाफट से कमेंट करके बताइए इनमें से मिली एम्पियर में कितनी होगी। तो दोस्तों साठ मिली का मतलब, माइक्रो का मतलब क्या हो गया, अर्थात दस की पावर माइनस छः, क्या होगा? साठ गुणा दस की पावर माइनस छः, ये तो हो गया क्या, ये हो गया साठ माइक्रो एम्पियर। और अगर मिली में करेंगे तो क्या करेंगे, मिली में कितना होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये शून्य पॉइंट शून्य शून्य छः मिली एम्पियर। क्या हो जाएगा? शून्य पॉइंट शून्य शून्य छः मिली एम्पियर। अर्थात इसको आप मिली को किसमें लिखते हैं, मिली को लिखते हैं दस की पावर माइनस तीन और माइक्रो को लिखते हैं दस की पावर माइनस छः। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये साठ मिली एम्पियर की धारा मिली एम्पियर में कितनी होगी? इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य पॉइंट शून्य शून्य छः मिली एम्पियर। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर का उपयोग खालिस्तान से अधिक वोल्टेज के लिए किया जाता है। किस वोल्टेज से ज्यादा के लिए एयर ब्लास्ट अर्थात एबीसीबी, एबीसीबी का उपयोग किसके लिए किया जाता है, किस वोल्टेज के लिए किया जाता है? Air blast circuit breaker, ABCB का मतलब क्या होता है? एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर है। तो इसको किसके लिए किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसको 120 केवी के वोल्टेज से अधिक के लिए किया जाता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, हार्मोनिक्स खालिस्तान में मौजूद होते हैं, किसमें होते हैं? डीसी परिपथ में, एसी परिपथ में, ये व बी दोनों में, या एक फेज एसी सर्किट में। तो हार्मोनिक्स इनमें से किसमें पैदा होते हैं अर्थात मौजूद होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Correct answer क्या होगा? एसी परिपथ में। राइट आंसर क्या होगा? एसी सर्किट में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, आपूर्ति वोल्टता में परिवर्तन के कारण अत्यधिक प्रभावित होने वाला उपकरण कौन सा है? मिक्सर, विद्युत उपकरण, टेबल फैन या रूम हीटर। तो आपूर्ति वोल्टता में परिवर्तन के कारण अत्यधिक प्रभावित होने वाला उपकरण इनमें से कौन सा है? प्रभावित होने वाला उपकरण इनमें से कौन सा होगा? तो फटाफट से इसका राइट आंसर बताइए।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वैद्युत उपकरण। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, खालिस्तान कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है, वर्षा गैस, जल गैस, वायु गैस या उत्पादक गैस। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन किसका मिश्रण है इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा जल गैस है वो कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन का मिश्रण है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, इंडक्शन जनित्र का सर्पण हमेशा क्या होता है? स्लिप क्या होता है इंडक्शन जनित्र का? धनात्मक है, ऋणात्मक है, एक के या शून्य। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका सर्पण होता है हमेशा ऋणात्मक होता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, धातु एलाइड लैंपों का उपयोग मुख्यतः कहाँ किया जाता है? पार्क और बगीचे में, थिएटर में, स्टेडियम और खेल मैदान में या अस्पताल और स्कूल में। तो धातु एलाइड लैंप होते हैं उनका उपयोग कहाँ किया जाता है मुख्य रूप से? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टेडियम और खेल मैदान में। कहाँ किया जाता है? स्टेडियम और खेल मैदान में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक ओवरहेड प्रणाली वाले द्वितीयक प्रकार की संचरण लाइन में वोल्टेज स्तर किस प्रकार का होता है? मध्यम वोल्टता पर, अति उच्च वोल्टता पर, अतिरिक्त उच्च वोल्टता पर या उच्च वोल्टता पर। तो एक ओवरहेड प्रणाली में द्वितीयक प्रकार की संचरण लाइन में वोल्टेज स्तर किस प्रकार का होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च वोल्टता पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, तीन फेज स्टार कनेक्टेड चार तार प्रणाली संतुलित भार में निष्क्रिय अवस्था में धारा का मान कितना होता है? फेज धारा से कम है, फेज धारा के बराबर है, शून्य या फेज धारा से अधिक। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों उसका होता है शून्य। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, केबल बिछाने के दौरान न्यूनतम बंकन त्रिज्या खालिस्तान होनी चाहिए, जहां डी केबल का व्यास है। डी क्या दे रखा है? केबल का व्यास दे रखा है। तो बंकन त्रिज्या क्या होगी न्यूनतम? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बारह डी होगी। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, अधिकांश स्थानों पर किस प्रकार की विद्युत पारेषण प्रणाली को अपनाया जाता है? दो फेज तीन तार, तीन फेज तीन तार, तीन फेज चार तार या दो फेज चार तार। तो अधिकांश स्थानों पर किस प्रकार की विद्युत पारेषण प्रणाली को अपनाया जाता है इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन फेज तीन तार को। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी एक महीने में कुल मांग को किसी समयावधि में दिनों की संख्या से विभाजित करने पर क्या प्राप्त होता है? किसी एक महीने में कुल मांग को कुल मांग को किसी समयावधि में दिनों की संख्या से विभाजित करना है। किससे करना है? दिनों की संख्या से। तो वह क्या कहलाता है? सामान्य मांग, औसत मांग, अधिकतम मांग या न्यूनतम मांग। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों जब कुल मांग को समयावधि में दिनों की संख्या से विभाजित करते हैं तो वह आती है औसत मांग। कौन सी निकल कर आती है? औसत मांग। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, चुंबक के असमान ध्रुवों के बीच होता है, क्या होता है? आकर्षण, विकर्षण, ये वो भी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो मैग्नेट होता है उसके असमान पोल्स के बीच क्या होता है, ध्रुवों के बीच क्या होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आकर्षण होता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? अट्रैक्शन होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दे रखा है, परिपथ की शक्ति मापने के लिए प्रयुक्त मीटर क्या कहलाता है? Watt meter, volt meter, ammeter या किलोवाट हावर मीटर। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? सर्किट की पावर को मापने के लिए प्रयुक्त मीटर क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा उसे वाट मीटर कहते हैं। क्या कहते हैं? Watt meter. करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि मिक्सर की मोटर के धातु केस का वाइंडिंग के साथ इलेक्ट्रिक संपर्क है अर्थात विद्युत संपर्क है हो जाए तो वाइंडिंग कैसी होगी? Short circuit, open circuit, grounded या लूज कनेक्शन। तो इनमें से अगर किसी मिक्सर की मोटर के धातु केस का क्या हो जाए, वाइंडिंग के साथ इलेक्ट्रिक संपर्क हो जाए तो वाइंडिंग कैसी होगी? इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्राउंडेड होगी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, अल्टरनेटर में कितने पर्ची छल्ले होते हैं अर्थात स्लिप रिंग कितने होते हैं? स्लिप रिंगों की संख्या बताना है, फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो होते हैं। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डीसी मोटर में बैक ईएमएफ निर्भर करता है, किस पर करता है? क्षेत्र फ्लक्स पर, चालक के आकार पर, कम्यूटेटर पर या ब्रश पदार्थ पर। तो किस पर करता है? राइट आंसर हो जाएगा क्षेत्र फ्लक्स पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डीसी जनित्र में अवशिष्ट चुंबकत्व खत्म हो सकता है अचानक लघु पतन से, मशीन के अतिभारित होने से, लंबे समय तक काम न लेने से। तो अगर डीसी जनित्र में अवशिष्ट चुंबकत्व खत्म हो सकता है तो इसका मुख्य कारण क्या है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी के कारण, अर्थात ल-, अचानक लघु पतन से भी हो सकता है, मशीन के अतिभारित होने से भी हो सकता है या लंबे समय तक काम न लेने से भी हो सकता है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डीसी जनरेटर में इंटरपोल की ध्रुवता होनी चाहिए, केवल उत्तरी ध्रुव, केवल दक्षिणी ध्रुव, घूमने की दिशा में पीछे वाले मुख्य ध्रुव के समान या घूमने की दिशा में आगे वाले ध्रुव के समान। तो डीसी जनरेटर में इंटरपोल की ध्रुवता अर्थात पोलैरिटी कैसी होनी चाहिए? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा घूमने की दिशा में आगे वाले ध्रुव के समान होनी चाहिए। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर है। यदि शंट जनित्र के क्षेत्र में बाहरी प्रतिरोध जोड़ दिया जाए तो क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा है निर्गत शक्ति बढ़ जाएगी, बी दे रखा जनित्र की वोल्टता घट जाएगी, सी दे रखा जनित्र का फ्लक्स बढ़ जाएगा, डी दे रखा जनित्र की वोल्टता बढ़ जाएगी। तो यस, यदि शंट जनरेटर के क्षेत्र में बाहरी अर्थात बाहर से प्रतिरोध जोड़ दिया जाए तो उसमें क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जनित्र की वोल्टता घट जाएगी। जनित्र में क्या हो जाएगा? वोल्टेज घट जाएगा। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, एक उपकरण को अर्थ करने का उद्देश्य निम्न में से सुरक्षा प्रदान करना है। किसको सुरक्षा प्रदान करना है? किससे सुरक्षा प्रदान करना होता है? तापमान बढ़ने पर, अतिभार होने पर, विद्युत झटके से बचाव के लिए या निम्न वोल्टेज के लिए। तो एक उपकरण को अर्थ करने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा विद्युत झटके से बचाव के लिए उपकरण को अर्थ किया जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कंड्यूट वायरिंग में प्रयोग होने वाले मोड़ का व्यास इनमें से कम नहीं होना चाहिए। किससे कम नहीं होना चाहिए? तीन सेंटीमीटर से, पाँच सेंटीमीटर से, छः सेंटीमीटर से या सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर से। तो एक कंड्यूट वायरिंग में प्रयोग होने वाला मोड़ का व्यास इससे कम नहीं होना चाहिए। इनमें से किससे कम नहीं होना चाहिए? इसका राइट आंसर हो जाएगा सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। करेक्ट आंसर क्या होगा? सात पॉइंट पाँच सेंटीमीटर। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक ऐसी वायरिंग जो छत में सबसे छोटा मार्ग अपनाकर वह कम से कम समकोण बैंड का उपयोग करके पूरी की जा सकती है, क्या कहलाती है? Casing, capping wiring, batten wiring, conduit surface wiring या कंड्यूट कंसील्ड वायरिंग। तो इनमें से वह वायरिंग कौन सी है जो छत में सबसे छोटा मार्ग अपनाकर वह कम से कम समकोण बैंड का उपयोग करके बनाई जा सकती है, अर्थात पूरी की जा सकती है। तो कौन सी वायरिंग है इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा conduit concealed wiring. Correct answer होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। एक लग को केबल के साथ सोल्डर करने से पूर्व हमें खालिस्तान को टिन करना चाहिए, केवल लग को, केवल स्टैंडर्ड चालक को, लग व चालक दोनों को या इनमें से कोई नहीं। तो एक लग को केबल के साथ सोल्डर करने से पूर्व हमें किसको टिन करना चाहिए, किसको टिन करना आवश्यक होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा लग व चालक दोनों को टिन करना चाहिए। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, मोटर के संयोजन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी टेप सर्वश्रेष्ठ है? इनमें से कौन सी टेप सर्वश्रेष्ठ है? फ्रिक्शन, रबड़, वार्निश, कैम्ब्रिक या प्लास्टिक। तो मोटर के संयोजन के लिए इनमें से कौन सी टेप सर्वश्रेष्ठ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा varnish cambric tape. Correct answer होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, इंसुलेशन को पंचर करने वाला, पंचर करने वाला विभवांतर क्या कहलाता है? इंसुलेटर को, इंसुलेशन को पंचर करने वाला विभवांतर क्या कहलाता है? यहाँ मिसप्रिंट है। ऑप्शन ए दे रखा परावैद्युत सामर्थ्य, बी दे रखा ब्रेकडाउन वोल्टेज, सी दे रखा इंसुलेशन प्रतिरोध, डी दे रखा धारिता। तो इंसुलेशन को पंचर करने वाला विभवांतर क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रेकडाउन वोल्टेज कहलाता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक शंट फील्ड कुंडली में लघु पथ का पता लगाने का सर्वोत्तम तरीका कौन सा है? इनमें से ग्राउलर विधि, ओम मीटर विधि, टेस्ट लैंप विधि या मेगर टेस्ट विधि। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ओम मीटर विधि। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डीसी मोटर में स्टार्टर का मुख्य काम क्या होता है? प्रारंभ धारा को कम करना, बैक ईएमएफ को सीमित करना, क्षेत्र परिपथ प्रतिरोध बढ़ाना या आर्मेचर प्रतिरोध घटाना। तो इनमें से डीसी मोटर में स्टार्टर का मुख्य कार्य क्या होता है? तो दोस्तों इसको राइट आंसर हो जाएगा प्रारंभ धारा को कम करना। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा, डीसी शंट मोटर में बैक ईएमएफ घटने से बढ़ता है। बैक ईएमएफ घटने से क्या बढ़ता है? चाल, फील्ड फ्लक्स, आर्मेचर धारा, इंसुलेशन प्रतिरोध। तो इनमें से बैक ईएमएफ घटने से क्या बढ़ता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्मेचर धारा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि डीसी मोटर के आर्मेचर में असंतुलन होगा तो क्या होगा? स्पार्किंग होगी, मोटर अधिक धारा लेगी, चाल कम होगी या एक निश्चित चाल पर वाइब्रेशन उत्पन्न होगा। तो यदि एक डीसी मोटर के आर्मेचर में असंतुलन होगा तो उनमें क्या होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक निश्चित चाल पर वाइब्रेशन उत्पन्न होगा। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक डीसी मोटर के घूमने की दिशा को चेक करने के लिए खालिस्तान की घूमने की दिशा देखनी चाहिए। आर्मेचर, एक कम्यूटेटर, सापट व पुली या उपरोक्त सभी। तो एक डीसी मोटर के घूमने की दिशा को चेक, चेक करने के लिए इनमें से किसकी दिशा देखनी चाहिए?
इसका राइट आंसर हो जाएगा आर्मेचर की, कम्यूटेटर की व सापट व पुली की। तो राइट आंसर हो जाएगा option number D. Correct answer क्या होगा? Option D. अगला क्वेश्चन, सामान्यतः एक इलेक्ट्रोडायनेमो प्रकार उपकरण प्रयोग किया जाता है वोल्टेज मापन में, धारा मापन में, प्रतिरोध मापन में या शक्ति मापन में। तो एक इलेक्ट्रोडायनेमो प्रकार का उपयंत्र होता है वह किसका किसमें प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा शक्ति मापन में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, क्लैंप ऑन एमीटर द्वारा धारा मापने के लिए आप क्या करेंगे? मीटर का स्विच वोल्ट पर सेट करें, टर्मिनल से लीड जोड़े, प्रतिरोध श्रेणी में जोड़े, मीटर का जबड़ा में चालक को रखे। तो इनमें से क्लैंप ऑन एमीटर द्वारा धारा मापने के लिए आप क्या करेंगे? इसका राइट आंसर हो जाएगा मीटर का जबड़ा में चालक रखिए। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, ऊर्जा मापी में एल्यूमिनियम डिस्क पर छेद करने से खालिस्तान में मदद मिलती है। प्रतिरोध कम करने, सर्पण रोकने, घर्षण कम करने या डिस्क का भार कम करने। तो ऊर्जा मापी में एल्यूमिनियम डिस्क पर छेद करने से किसमें मदद मिलती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सर्पण रोकने। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, विद्युत ऊष्मक उपकरणों के ऊष्मक तंतु प्राय बने होते हैं, किसके बने होते हैं? टंगस्टन के, पीतल के, जिंक के या नाइक्रोम के? तो विद्युत ऊष्मक उपकरण होते हैं उनके ऊष्मक तंतु किसके बने होते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइक्रोम के। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. Correct answer क्या होगा? Option D. चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कृत्रिम श्वास की किस विधि में व्यक्ति को पेट के बल लिटाया जाता है? सेपर विधि में, सिल्वेस्टर विधि में, मुख से मुख विधि में या उपरोक्त सभी में? तो कृत्रिम श्वास की किस विधि में व्यक्ति को पेट के बल लिटाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सेपर विधि में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन दे रखा है, केबल व अर्थ के मध्य इंसुलेशन प्रतिरोध का मान होना चाहिए। एक ओम से कम है, एक मेगा ओम से कम है, एक मेगा ओम से अधिक है, एक मेगा ओम से कम। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक मेगा ओम से अधिक होना चाहिए। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है, हेलिक्स के नियमानुसार अंगूठा किसकी दिशा प्रदर्शित करता है? उत्तरी ध्रुव की, धारा की, चुंबकीय क्षेत्र की या गति की? तो हेलिक्स के नियम के अनुसार अंगूठा किसकी दिशा को प्रदर्शित करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा उत्तरी ध्रुव की। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है, कंड्यूट पाइप वायरिंग में दो सैडल्स के बीच कितनी दूरी वांछित है? साठ एम एम, अस्सी सेंटीमीटर, साठ इंच या साठ फुट। तो कंड्यूट पाइप वायरिंग में सौ दो सैडल्स के बीच कितनी दूरी वांछित है? दो सैडल्स के बीच में बतानी है। इसका राइट आंसर हो जाएगा अस्सी सेंटीमीटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? अस्सी सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, डाया चुंबकीय पदार्थों की चुंबकशीलता होती है इकाई, इकाई से अधिक, इकाई से कम या शून्य। तो कितनी होती है डाया चुंबकीय पदार्थों की चुंबकशीलता? राइट आंसर हो जाएगा इकाई से कम होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है 150 वाट 100 वोल्टेज के दो लैंप समानांतर में जुड़े हुए हो तो कुल शक्ति क्या होगी? समानांतर में जुड़े हैं तो कुल शक्ति बताना है, फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों दोनों क्या हो जाएगा, P one plus P two, दोनों का पावर क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, अर्थात पी टी बराबर पावर क्या हो जाएगा, कुल शक्ति, टोटल शक्ति हो जाएगी प्लस, तो डेढ़ सौ प्लस डेढ़ सौ हो जाएगा। राइट आंसर क्या होगा, तीन सौ वाट। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है क्या होगा यदि एक शंट मोटर की शंट फील्ड वाइंडिंग चलते समय ओपन हो जाए तो। ऑप्शन ए दे रखा है मोटर रुक जाएगी, बी दे रखा है मोटर जल जाएगी, सी दे रखा है गति बढ़ जाएगी, डी दे रखा है कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो क्या होगा यदि एक शंट मोटर की शंट फील्ड वाइंडिंग क्या हो जाए, चलते समय ओपन हो जाए तो। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मोटर जल जाएगी। करेक्ट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है डीसी मोटर की गति निम्न में से किस कारक पर निर्भर करती है? डीसी मोटर की स्पीड होती है वह किस पर निर्भर करती है, लोड पर, वोल्टेज पर, फ्लक्स पर या उपरोक्त सभी पर। तो किस पर करती है? तो दोस्तों डीसी मोटर की गति लोड पर भी करती है, वोल्टेज पर भी करती है, वो फ्लक्स पर भी करती है। इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी पर निर्भर करती है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। दे रखा है भारतीय विद्युत के नियमानुसार दो अर्थों के बीच की दूरी रखी जाती है, किस कितनी दूरी रखी जाती है? ऑप्शन ए दे रखा है एक पॉइंट पाँच मीटर, बी दे रखा है पाँच मीटर, सी दे रखा है पंद्रह मीटर, डी दे रखा है दो पॉइंट पाँच मीटर। तो भारतीय विद्युत नियमानुसार दो अर्थों के बीच में दूरी कितनी रखी जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा दो अर्थों के बीच दूरी रखी जाती है पांच मीटर की। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर में शंट व सीरीज का चुंबकीय क्षेत्र होता है, विरोधी, सहायक, प्रबल या बहुत अधिक। तो डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर में शंट व सीरीज का चुंबकीय क्षेत्र कैसा होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक दूसरे का विरोधी होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से कौन सी डीसी मोटर स्टार्टर की सुरक्षा युक्ति है? स्टार्टर की सुरक्षा युक्ति कौन सी है इनमें से? एनवीसी, पीवीसी, पीसीबी, स्टड्स या ओएलसी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इनमें से?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ओएलसी। करेक्ट आंसर क्या होगा? ओवरलोड कवाइल। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? ओवरलोड कवाइल। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, सभी प्रकार के प्रकाशीय उपकरणों की फर्श से न्यूनतम ऊंचाई क्या होनी चाहिए? ऑप्शन दे रखा है एक पॉइंट तीन मीटर, बी दे रखा है दो पॉइंट पच्चीस फुट, सी दे रखा है दो पॉइंट पच्चीस मीटर, डी दे रखा है एक पॉइंट तीन फुट। तो सभी प्रकार के प्रकाशीय उपकरणों की फर्श से ऊंचाई न्यूनतम कितनी होनी चाहिए? इसका राइट आंसर फटाफट से बताना है, फटाफट बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो पॉइंट पच्चीस मीटर होनी चाहिए। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निकल आयरन सेल है, एक निकल आयरन सेल है वह किस प्रकार का सेल है? तर सेकेंडरी सेल, शुष्क सेकेंडरी सेल, शुष्क प्राइमरी सेल या तर प्राइमरी सेल। तो इनमें से निकल आयरन सेल कैसा सेल है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा शुष्क सेकेंडरी सेल। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है डीसी मोटर के कम्यूटेटर पर अत्यधिक स्पार्किंग होने के लिए जिम्मेदार कौन है? रफ कम्यूटेशन है, आर्मेचर रिएक्शन है, अधिक लोड या उपरोक्त सभी। तो डीसी मोटर के कम्यूटेटर पर अत्यधिक स्पार्किंग होने के लिए कौन जिम्मेदार है इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, अर्थात इसके लिए जिम्मेदार होंगे रफ कम्यूटेशन भी, आर्मेचर रिएक्शन भी व अधिक लोड भी। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है डीसी मोटर की गति नियंत्रण की सबसे उत्तम विधि कौन सी है? गति कंट्रोल, स्पीड कंट्रोल की सबसे उत्तम विधि कौन सी है? आर्मेचर नियंत्रण विधि, फील्ड नियंत्रण विधि, सप्लाई वोल्टेज नियंत्रण विधि या वार्ड लियोनार्ड गति नियंत्रण विधि। तो इनमें से करेक्ट आंसर को बताना है, फटाफट बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वार्ड लियोनार्ड गति नियंत्रण विधि। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा प्लेट अर्थिंग के लिए गड्ढे की अधिकतम गहराई रखी जाती है, कितनी रखी जाती है? पाँच मीटर, एक पॉइंट पाँच मीटर, तीन मीटर या नमी प्राप्त होने तक। तो अर्थिंग प्लेट के लिए गड्ढे की अधिकतम गहराई कितनी रखी जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नमी प्राप्त होने तक। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है सबसे उत्तम वायरिंग की विधि कौन सी है? जोड़ विधि, लूपिंग विधि, कनेक्टर विधि या केसिंग कैपिंग विधि। तो सबसे उत्तम वायरिंग की विधि इनमें से कौन सी होगी? इसका राइट आंसर हो जाएगा लूपिंग विधि। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से उच्च प्रारंभिक टॉर्क वाली मोटर कौन सी है? ऑप्शन ए दे रखा है कंपाउंड मोटर, बी दे रखा है शंट मोटर, सी दे रखा है सीरीज मोटर, डी दे रखा है सिंक्रोनस मोटर। तो इनमें से उच्च प्रारंभिक टॉर्क वाली मोटर कौन सी है? फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों उच्च प्रारंभिक टॉर्क वाली मोटर होती है सीरीज मोटर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी वैद्युतिक वायरिंग में किसी परिपथ का स्विच ऑन करने पर फ्यूज उड़ जाता है, तो इनमें से कौन सा दोष विद्यमान है इसमें? ओपन सर्किट दोष, अर्थ दोष, लीकेज दोष या शॉर्ट दोष। तो इनमें से अगर किसी वैद्युतिक वायरिंग में किसी परिपथ का स्विच ऑन करते ही उसका फ्यूज क्या हो जाता है, उड़ जाता है, तो इनमें से कौन सा दोष संभव है? इसका राइट आंसर हो जाएगा शॉर्ट दोष। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, अर्थ को भवन से कित, किस मानक दूरी पर स्थापित किया जाना चाहिए? तीन मीटर, एक पॉइंट पाँच मीटर, दो मीटर या एक मीटर। तो अर्थ को भवन से कितनी दूरी पर स्थापित किया जाना चाहिए, मानक दूरी बताना है, फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक पॉइंट पाँच मीटर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, घर से लगे दो लैंपों में से एक लैंप अधिक व दूसरा कम चमकता है, दोनों में से किस लैंप का प्रतिरोध अधिक है? यदि घर में दो लैंप लगे हुए हैं, उनमें से एक अधिक चमकता है जबकि दूसरा कम चमकता है, तो बताओ कि दोनों में से किस लैंप का प्रतिरोध अधिक होगा? इनमें से दोनों में से किसका लैंप का प्रतिरोध अधिक होगा? ऑप्शन ए दे रखा है कम चमकने वाले का, बी दे रखा अधिक चमकने वाले का, सी दे रखा दोनों का समान, डी दे रखा दोनों का प्रतिरोध कम है। तो इनमें से किसका प्रतिरोध अधिक होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कम चमकने वाले का प्रतिरोध क्या होगा, अधिक होगा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। जबकि अधिक चमकने वाले का प्रतिरोध क्या होगा, कम होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा उष्मा का मात्रक क्या है? हीट का मात्रक बताना है, उष्मा का मात्रक बताओ क्या होगा। ऑप्शन ए दे रखा सेंटीग्रेड, बी दे रखा जूल, सी दे रखा कैलोरी प्रति जूल, डी दे रखा वाट सेकंड। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों उष्मा का मात्रक होता है जूल। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से किस वैज्ञानिक ने प्रोटॉन की खोज की थी? J J Thomson, John Dalton, Rutherford या चैडविक। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इनमें से किस वैज्ञानिक ने प्रोटॉन की खोज की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा रदरफोर्ड ने। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा लेड एसिड सेल में इलेक्ट्रोलाइट का स्तर प्लेटो से कितना ऊपर होना चाहिए? एक इंच, दस सेंटीमीटर, एक सेंटीमीटर या एक एम एम। तो लेड एसिड बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट का स्तर प्लेटो से कितना ऊपर होना चाहिए? इसका राइट आंसर हो जाएगा एक सेंटीमीटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? एक सेंटीमीटर। तो अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि एक तार के लूप को चुंबकीय क्षेत्र में घुमाया जाए तो उसके द्वारा उत्पन्न विद्युत वाहक बल क्या होगा? एसी, डीसी, दोनों प्रकार का या शुद्ध डीसी। तो एक तार के लूप को चुंबकीय क्षेत्र से क्षेत्र में घुमाया जाए तो उसका विद्युत वाहक बल क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बताओ क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। तो दोस्तों उसका राइट आंसर हो जाएगा एसी, अर्थात अल्टरनेटिंग करंट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, भारतीय मानकों के अनुसार प्रकाश व पंखों के परिपथ के लिए एक उप परिपथ में कितने वाट का लोड मान्य है? यहाँ परिपथ है, मिसप्रिंट है, क्या दे रखा है, परिपथ के एक उप परिपथ में कितने वाट का एक लोड मान्य है? 100 वाट, 1000 वाट, 800 वाट या 1500 वाट। तो प्रकाश व पंखों के जो सर्किट होते हैं उनमें एक उप परिपथ में कितने वाट का लोड मान्य होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 800 वाट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक डीसी मोटर 1500 आरपीएम 1500 चक्कर प्रति मिनट पूरा करती है तो एक सेकंड में कितने चक्कर पूरा करेगी? अर्थात एक क्या करती है, एक डीसी मोटर 1500 चक्कर एक मिनट में करती है, तो एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं? 60 सेकंड। तो एक सेकंड में कितना करेगी? तो सीधा सा क्या करेंगे, 1500 में 60 का भाग दे देंगे। क्या कर देंगे, 1500 में 60 का भाग दे देंगे। तो 60 का भाग देंगे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 25 चक्कर। एक सेकंड में कितने चक्कर पूरा करेंगी, 25 चक्कर। तो 60 सेकंड में कितना करेगी, 60 सेकंड में करेगी 1500 चक्कर। तो इस प्रकार से इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B. Correct answer क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, निम्न में से कौन सा जनरेटर अवशिष्ट चुंबकत्व के बिना भी वोल्टता उत्पन्न कर सकता है? शंट, सीरीज, कम्युलेटिव कंपाउंड या डिफरेंशियल कंपाउंड। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? इनमें से कौन सा जनरेटर है जो कि अवशिष्ट चुंबकत्व के बिना भी वोल्टेज उत्पन्न कर सकता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा differential compound motor. Correct answer होगा, या मोटर नहीं है जनरेटर है। राइट आंसर क्या होगा, डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, दो प्रकाशीय खंभों के बीच की अधिकतम दूरी रखी जाती है सड़सठ मीटर, पचपन मीटर, पैंतालीस मीटर, दो सौ सत्ताईस मीटर। तो दो प्रकाशीय खंभों के बीच अधिकतम दूरी कितनी रखी जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सड़सठ मीटर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, भारतीय विद्युत के नियमानुसार संपूर्ण वायरिंग में प्रयुक्त अर्थिंग तार का कुल प्रतिरोध होना चाहिए, कितना होना चाहिए? 101 मेगा ओम, 8 में ओम, 3 ओम या 1 ओम। राइट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों भारतीय विद्युत के नियमानुसार संपूर्ण वायरिंग में प्रयुक्त अर्थिंग तार का कुल प्रतिरोध होना चाहिए 1 ओम। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, भारत की मानक थ्री फेज वोल्टेज का मान है 440 वोल्टेज, 415 वोल्टेज, 240 वोल्टेज या 250 वोल्टेज। तो थ्री फेज वोल्टेज का मान बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा 415 वोल्टेज। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, भारत में सप्लाई फ्रीक्वेंसी का मान कितना है? 50 हर्ट्ज, 45 हर्ट्ज, 55 हर्ट्ज या 51 हर्ट्ज। तो भारत में सप्लाई फ्रीक्वेंसी का मान बताना है।
इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत के लिए पचास हर्ट्ज। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन चौदह सौ पच्चीस है। श्रेणी क्रम में एक पॉइंट एक वोल्ट के पांच सेलों पर कुल विद्युत वाहक बल क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा है पाँच पॉइंट पाँच वोल्टेज, बी दे रखा है चार पॉइंट चार वोल्टेज, सी दे रखा है ग्यारह वोल्टेज, डी दे रखा है तीन पॉइंट तीन वोल्ट। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? श्रेणी क्रम में दिया गया है और प्रत्येक का एक पॉइंट एक वोल्टेज रखा गया है। जब पांच सेलों का ईएमएफ क्या होगा, कुल ईएमएफ बताना है, तो फटाफट से बताओ इसका करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच पॉइंट पाँच, अर्थात एक पॉइंट एक प्लस एक पॉइंट एक, इस प्रकार से पांचों सेल का जोड़ेंगे तो क्या होगा, कुल पाँच पॉइंट पाँच हो जाएगा। अर्थात श्रेणी क्रम में क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, वोल्टेज क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लेड एसिड सेल में किन प्लेटों की संख्या अधिक रखी जाती है? धन प्लेटों की, ऋण प्लेटों की, किसी की भी नहीं, या धन व ऋण दोनों की। तो लेड एसिड सेल होता है सीसा संचायक बैटरी, उसमें प्लेटों की संख्या किसमें अधिक रखी जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऋण प्लेटों की संख्या अधिक रखी जाती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक कैलोरी में कितने जूल होते हैं? एक कैलोरी होती है उसमें कितने जूल होते हैं? एक पॉइंट छियालीस जूल, शून्य पॉइंट चौबीस जूल, चार पॉइंट अट्ठारह जूल या छत्तीस सौ साठ जूल। तो एक कैलोरी बराबर कितने जूल होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, चार पॉइंट अट्ठारह जूल होते हैं। एक कैलोरी में कितने जूल होते हैं? चार पॉइंट अट्ठारह जूल। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दिया गया है, गीली अवस्था में मनुष्य शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? एक ओम, एक हजार ओम, एक हजार किलो ओम, सॉरी सौ किलो ओम, डी दे रखा शून्य ओम। तो गीली अवस्था में मनुष्य के शरीर का प्रतिरोध कितना होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक हजार ओम। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, प्लेट अर्थिंग में प्रयुक्त प्लेट को भूमि में किस स्थिति में रखा जाता है? क्षैतिज, ऊर्ध्व, श्रृंखला या उपरोक्त सभी। तो प्लेट अर्थिंग में प्लेट को भूमि में किस प्रकार से रखा जाता है, किस स्थिति में रखा जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्ध्वाधर स्थिति में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एनर्जी मीटर को भूमि से किस ऊंचाई पर स्थापित करना चाहिए? दो मीटर, तीन मीटर, एक मीटर या एक पॉइंट पाँच मीटर। तो इनमें से करेक्ट आंसर को चुनना है, फटाफट से चुनिए कौन सा होगा इनमें से करेक्ट आंसर। ऊर्जा मीटर को भूमि से कितनी ऊंचाई पर स्थापित करना चाहिए?
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 1.5 मीटर की ऊंचाई पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, लोड रहित अवस्था में डीसी शंट मोटर का टॉर्क पूर्ण लोड टॉर्क से होता है, कम होता है, अधिक होता है, समान होता है या शून्य होता है। तो लोड रहित अवस्था में डीसी शंट मोटर का टॉर्क फुल लोड टॉर्क से कैसा होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा समान रहता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर किस पर, किस ओर चलती है, किस प्रकार से चलती है? उत्तर से दक्षिण की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर या पश्चिम से उत्तर की ओर। तो चुंबकीय बल रेखाएं चुंबक के बाहर किस प्रकार से चलती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। करेक्ट आंसर क्या होगा? उत्तर से दक्षिण की ओर तक चलती है। बाहर किस प्रकार से चलती है? उत्तर से दक्षिण की ओर। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, एचआरसी फ्यूज किस अधिकतम मान तक बनाए जाते हैं? हाई रप्चरिंग कैपेसिटी फ्यूज होते हैं, उनका अधिकतम मान कितना हो सकता है, कितने मान तक बनाए जाते हैं, कितने एम्पियर तक बनाए जाते हैं? ऑप्शन ए दे रखा है 200 एम्पियर, बी दे रखा है 30 एम्पियर, सी दे रखा है 1000 एम्पियर, डी दे रखा है 60 एम्पियर। तो अधिकतम मान कितना हो सकता है एचआरसी फ्यूज का? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1000 एम्पियर तक बनाए जा सकते हैं। कितने एम्पियर तक? 1000 एम्पियर तक। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, परमियंस का मात्रक क्या है? परमियंस का मात्रक बताना है, तो इनमें से कौन सा होगा परमियंस का मात्रक? ऑप्शन दे रखा है वेबर प्रति मीटर, बी दे रखा है एम्पियर टर्न प्रति वेबर, सी दे रखा है वेबर प्रति मीटर, डी दे रखा है वेबर प्रति एम्पियर टर्न। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों परमियंस का मात्रक होता है वेबर प्रति एम्पियर टर्न। क्या होता है? वेबर प्रति एम्पियर टर्न। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, चार व सात ओम के दो प्रतिरोधकों को समानांतर में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा? दो प्रतिरोध दे रखे हैं जो कि चार व सात ओम के हैं, तो दोनों का समतुल्य प्रतिरोध क्या होगा, अर्थात आर टी ज्ञात करके बताना है। तो समानांतर में जुड़े हुए हैं तो उनको क्या ज्ञात, कैसे ज्ञात करेंगे? एक बटे आर वन प्लस एक बटे are to, दो दे रखे हैं, आर वन का मान दे रखा है चार व are to का मान दे रखा है सात। तो इस प्रकार से इसको हल करेंगे तो एक बटे आर टी बराबर आर वन का मान कितना दे रखा है चार प्लस are to का मान कितना दे रखा है सात। तो इस प्रकार से इसको हल कर लेंगे या दूसरे ट्रिक से भी इसको हल कर सकते हैं। ट्रिक क्या होती है? ट्रिक होती है आर टी बराबर आर टी बराबर R one into आर टू बटे R one plus R two. आप इसको इस प्रकार से भी हल कर सकते हैं। तो चलिए इस प्रकार से हल कर लेते हैं इसको। तो दोस्तों आर वन का मान दे रखा है चार गुना सात, are to का मान कितना दे रखा है सात बटे R one plus R two हो जाएगा। तो इस प्रकार से इसको हल करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार को सात से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस बटे ग्यारह। जब इसको भाग देंगे तो इसका राइट राइट आंसर क्या हो जाएगा, दो पॉइंट पाँच सौ छियालीस ओम। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। तो इस प्रकार से इसको हल कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है पावर के एक उप परिपथ में अधिकतम कितने उपभोग बिंदु हो सकते हैं, दो, चार, आठ या दस। तो पावर होता है उसके एक उप परिपथ में अधिकतम कितने उपभोग बिंदु हो सकते हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बताइए फटाफट से क्या होगा। तो दोस्तों पावर के लिए होगा दो, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा स्विच बोर्ड की फर्श से न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए। स्विच बोर्ड होता है उसकी फर्श से न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, एक पॉइंट पिचहत्तर मीटर, एक पॉइंट पच्चीस मीटर, एक पॉइंट नौ मीटर या दो पॉइंट पच्चीस मीटर। तो इनमें से करेक्ट आंसर को चुनिए कौन सा होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक पॉइंट पच्चीस मीटर, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है सेल के लोड विद्युत वाहक बल का मान स्रोत विद्युत वाहक बल से कम होने का कारण क्या है, मुख्य कारण बताना है। ऑप्शन ए दे रखा है अधिक लोड, बी दे रखा है गलत संयोजन, सी दे रखा है सेल का आंतरिक प्रतिरोध, डी दे रखा है शॉर्ट सर्किट। तो सेल के लोड विद्युत वाहक बल का मान स्रोत विद्युत वाहक बल से कम होने का मुख्य कारण क्या है। इसका राइट आंसर हो जाएगा सेल का आंतरिक प्रतिरोध, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा, फटाफट से कमेंट कीजिए। शून्य लोड अवस्था में ट्रांसफार्मर की प्राथमिक धारा का मान फुल लोड धारा का होता है, कितना होता है, तीन से नौ प्रतिशत, चार से नौ छः प्रतिशत, दो से पाँच प्रतिशत या इनमें से कोई नहीं। तो शून्य लोड अवस्था में ट्रांसफार्मर की प्राथमिक धारा का मान फुल लोड धारा मान का कितना होता है। इसका राइट आंसर हो जाएगा दो से पाँच प्रतिशत। करेक्ट आंसर क्या होगा, दो प्रतिशत से पाँच प्रतिशत होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है डेल्टा संयोजन में फेज करंट बराबर होता है, डेल्टा संयोजन होता है उसमें फेज करंट किसके बराबर होता है। ऑप्शन ए दे रखा है लाइन करंट के, बी दे रखा है रूट तीन गुणा फेज करंट के, सी दे रखा है लाइन करंट बटे रूट तीन के, डी दे रखा है तीन बटे फेज करंट के। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से, फेज करंट किसके बराबर होता है डेल्टा संयोजन में। राइट आंसर बताइए कौन सा होगा इनमें से।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा डेल्टा करंट, वो सॉरी डेल्टा संयोजन में फेज करंट होता है लाइन करंट बटे रूट तीन के। किसके होता है? लाइन करंट बराबर रूट तीन के। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और दोस्तों आप डेल्टा संयोजन को समानांतर संयोजन भी कह सकते हैं। इसका दूसरा नाम क्या होता है? इसका दूसरा नाम होता है समांतर संयोजन। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दे रखा है, पदार्थ जिन्हें चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर चुंबक तो नहीं बनते परंतु चुंबकीय बल रेखाओं की संख्या बढ़ा देते हैं, वे क्या कहलाते हैं? पेरा पदार्थ, फेरा पदार्थ, डाया पदार्थ या पाया पदार्थ। तो वे पदार्थ जिन्हें चुंबकीय क्षेत्र में रखने पर वे चुंबक तो नहीं बन पा बनते परंतु चुंबकीय बल रेखाएं होती है उनमें उनकी संख्या को बढ़ा देते हैं, तो उन्हें क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्हें पेरा पदार्थ के नाम से जाना जाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, शुष्क सिलिका जेल का रंग कैसा होता है? सफेद, गुलाबी, नीला या हल्का गुलाबी। तो शुष्क सिलिका जेल होता है उसका रंग कैसा होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फटाफट से बताइए। तो दोस्तों शुष्क सिलिका जेल का रंग होता है नीला। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दे रखा है, ट्रांसफार्मर में ओपन सर्किट टेस्ट किन क्षतियों का मान ज्ञात करने में किया जाता है? जो ओपन सर्किट टेस्ट होता है वह कौन सी त्रुटियों का मान ज्ञात करने में किया जाता है? ताम्र क्षतियाँ, लोह क्षतियाँ, यांत्रिक क्षतियाँ या घर्षण क्षतियाँ। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से फटाफट से बताइए। ओपन सर्किट टेस्ट होता है वह किन हानियों को ज्ञात करने में किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, लो हानियों को। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन। अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। डीसी सीरीज मोटर को स्टार्ट करने में प्रयुक्त स्टार्टर कौन सा है? Two point starter, three point starter, four point starter या डीओएल स्टार्टर। तो इनमें से सीरीज मोटर को स्टार्ट करने के लिए किस स्टार्टर का उपयोग किया जाता है? फटाफट से बताइए करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों डीसी सीरीज मोटर के लिए टू पॉइंट स्टार्टर का उपयोग किया जाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन दे रखा है, एलटी ट्रांसफार्मर प्राय किस क्षमता के होते हैं? लो टेंशन ट्रांसफार्मर होते हैं वे प्राय किस क्षमता के होते हैं? दस हज़ार के वी ए के, पंद्रह सौ के वी ए के, पंद्रह हज़ार के वी ए के या एक हज़ार के वी ए के। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से फटाफट से बताइए राइट आंसर कौन सा होगा। एल टी ट्रांसफार्मर होते हैं वे किस क्षमता के बने होते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ के वी ए के। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, बीस लैंपों की समानांतर संयोजित एक लड़ी में लैंप संख्या चार यदि फ्यूज हो जाए फ्यूज हो जाए तो उसमें क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा है कोई भी लैंप कार्य नहीं करेगा, बी दे रखा सभी लैंप बुझ जाएंगे, डी सी दे रखा है चार नंबर लैंप कार्य नहीं करेगा, डी दे रखा लैंप नंबर चार के बाद सभी लैंप जलते रहेंगे। तो अगर एक बीस लैंपों की एक लड़ी है, क्या है, एक लड़ी है जो कि समानांतर में संयोजित है, पैरेलल में जुड़ी हुई है, तो उनमें से एक चार नंबर का बल्ब होता है वह फ्यूज हो जाता है, तो उसमें क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनके ऑप्शंस को देखकर देखकर इसका राइट आंसर बताना है। फटाफट बताओ इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर लैंप कार्य नहीं करेगा, बाकी सभी लैंप क्या करेंगे, कार्य करेंगे, सभी लैंप जलते रहेंगे, जबकि चार नंबर का लैंप कार्य नहीं करेगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक कैपेसिटर का कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है, एक कैपेसिटर होता है उसका कैपेसिटिव रिएक्टेंस कैसा होता है, अर्थात एक्स सी बराबर क्या होता है, फ्रीक्वेंसी के विलोमानुपाती होता है, फ्रीक्वेंसी के समानुपाती होता है, फ्रीक्वेंसी के बराबर होता है या फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होता है। तो कैपेसिटिव रिएक्टेंस कैसा होता है कैपेसिटर का, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऑप्शन के आधार पर इसका आंसर बताना है। तो दोस्तों एक्स सी बराबर क्या होता है, एक बटे two pi F C. F का मतलब फ्रीक्वेंसी हो गया, सी का मतलब हो गया कैपेसिटेंस। तो फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर कौन सा होगा, इस सूत्र के माध्यम से इसका आंसर दे सकते हैं आप। तो दोस्तों एक्स सी किसके विलोमानुपाती होता है, फ्रीक्वेंसी के। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी के विलोमानुपाती होता है। कैपेसिटिव रिएक्टेंस किसके विलोमानुपाती होता है, फ्रीक्वेंसी के विलोमानुपाती। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है, निम्न में से किस धातु के प्रतिरोधक बनाए जाते हैं? इनमें से कौन सी धातु है जिसके प्रतिरोधक बनाए जाते हैं? पारा, जस्ता, यूरेका या सीसा। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों यूरेका के प्रतिरोधक बनाए जाते हैं, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, श्रेणी में जुड़े चार लैंपों में से एक लैंप की धारा का मान चार एम्पियर हो तो कुल धारा क्या होगी? एक एम्पियर, चार एम्पियर, सोलह एम्पियर या बत्तीस एम्पियर। तो श्रेणी में जुड़े हुए चार लैंपों में एक लैंप की धारा क्या दे रखी है, चार दे रखी है, तो कुल धारा कितनी होगी? तो दोस्तों श्रेणी क्रम में धारा क्या होती है, सभी में बराबर होती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चार एम्पियर। करेक्ट आंसर क्या होगा, चारों में चार चार एम्पियर ही धारा होगी। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, शेडेड पोल मोटर की दक्षता कितनी होती है? नब्बे प्रतिशत है, बीस प्रतिशत है, पिछहत्तर प्रतिशत या पैंतीस प्रतिशत है। तो शेडेड पोल मोटर होती है उसकी दक्षता कितनी होती है? फटाफट से बताइए करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा पैंतीस प्रतिशत होती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग कितने एचपी की मोटर के लिए किया जाता है? यहाँ स्टार्टर है तो फटाफट से बताइए कितने एचपी के लिए किया जाता है। स्टार डेल्टा स्टार्टर का उपयोग कितने एचपी की मोटर के लिए किया जाता है? तीन एचपी तक, पाँच एचपी तक, तीन एचपी से अधिक के लिए या पाँच एचपी से कम के लिए। तो इनमें से करेक्ट आंसर को चुनिए कौन सा होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा पाँच एचपी से कम के लिए स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग किया जाता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा फॉर्म फैक्टर का मान कितना होता है? एक पॉइंट ग्यारह, एक पॉइंट चार सौ चौदह या शून्य पॉइंट छः सौ सैंतीस या शून्य पॉइंट सात सौ सात। तो फॉर्म फैक्टर का मान बताना है। इसका राइट आंसर हो जाएगा एक पॉइंट ग्यारह होता है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक आठ पोल वाले अल्टरनेटर से चालीस हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी प्राप्त करने हेतु किस गति पर घुमाना होगा? यहाँ घुमाना है तो किस गति पर घुमाना होगा, फटाफट से आंसर बताइए क्या होगा। तो दोस्तों गति ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होगा? एन बराबर एफ इंटू एक सौ बीस बटे पी। पी का मतलब पोल्स की संख्या, एफ का मतलब हो गया फ्रीक्वेंसी। तो फ्रीक्वेंसी कितनी दे रखी है? फ्रीक्वेंसी दे रखी है चालीस हर्ट्ज और पोल्स की संख्या दे रखी है आठ। तो चलिए ज्ञात करते हैं। फ्रीक्वेंसी दे रखी है चालीस, पोल्स की संख्या, पोल्स की संख्या दे रखी है आठ, तो आठ पंजे चालीस, ये कट जाएगा, बारह पंजे साठ, छः सौ आरपीएम। करेक्ट आंसर क्या होगा? छः सौ आरपीएम पर घुमाना होगा। गति क्या होगी? छः सौ आरपीएम। यहाँ ऑप्शन में कोई भी नहीं दे रखा है तो इनके ऑप्शन गलत है। यहाँ ऑप्शन होगा छः सौ आरपीएम। राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? छः सौ आरपीएम इनमें किसी में नहीं दे रखा है तो यहाँ आप छः सौ कर लेना, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा थ्री फेज मोटर में स्टेटर की गति को क्या कहते हैं? इंडक्शन गति, सिंक्रोनस गति, रोटर गति या स्लिप गति। यहाँ स्लिप है तो फटाफट से बताइए क्या होगा इसका करेक्ट आंसर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा सिंक्रोनस गति। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। डीसी मोटर का टॉर्क समानुपाती होता है, किसके समानुपाती होता है टॉर्क? बैक ईएमएफ के, फील्ड करंट के, आर्मेचर करंट के या वोल्टेज के। तो डीसी मोटर का टॉर्क किसके समानुपाती होता है?
फटाफट से बताइए करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, armature current के। किसके समानुपाती होता है? आर्मेचर करंट के। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि सप्लाई का फेज क्रम परिवर्तित हो जाए तो निम्न में से कौन से लोड प्रभावित होंगे? इनमें से कौन से लोड प्रभावित होंगे? ऑप्शन ए दे रखा है हीटर, बी दे रखा तीन फेज मोटर, सी दे रखा पंखे, डी दे रखा प्रकाशीय लोड। तो यदि सप्लाई का फेज क्रम परिवर्तित हो जाए, बदल जाए, तो इनमें से कौन से लोड प्रभावित होंगे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन फेज मोटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है अचालकों की श्रेणी एच का कार्यकारी तापमान क्या होगा? एच का ता, कार्यकारी तापमान बताना है, तो एच का मान कितना होता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा 155 डिग्री। करेक्ट आंसर क्या होगा? 155 डिग्री। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक सामान्य विद्युत लैंप विद्युत धारा के किस प्रभाव पर कार्य करता है? चुंबकीय प्रभाव, किरण प्रभाव, ऊष्मीय प्रभाव या गैस आयनीकरण प्रभाव। तो इनमें से किस प्रभाव पर काम करता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊष्मीय प्रभाव पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है ऑटो ट्रांसफार्मर का कार्य सिद्धांत होता है सप्रेरण, स्वप्रेरण, पारस्परिक प्रेरण या उपरोक्त सभी। तो ऑटो ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर काम करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वह स्वप्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है। ऑटो ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर काम करता है? स्वप्रेरण के सिद्धांत पर। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है पावर फैक्टर का मान लीडिंग होता है जब लोड इंडक्टिव हो, कैपेसिटिव हो, शुद्ध इंडक्टिव हो या शुद्ध कैपेसिटिव हो। तो पावर फैक्टर का मान लीडिंग कब होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा जब लोड कैपेसिटिव हो। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है 2.5 वोल्ट के पांच सेलों को समानांतर में जोड़ने पर कुल वोल्टेज कितनी होगी? कुल वोल्टेज को बताना है जब समानांतर में जोड़ा जाए तो। फटाफट से बताओ इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो दोस्तों समानांतर में सभी में क्या होगा? समान वोल्टेज होगा। करेक्ट आंसर हो जाएगा 2.5 वोल्टेज। यहाँ 2.5 दे रखा है तो यहाँ भी क्या होगा? 2.5 वोल्टेज। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है कार्य व खालिस्तान की इकाई समान होती है। किसकी इकाई समान होती है? कार्य के समान ही, शक्ति की, बल की, ऊर्जा की या भार की। तो किसकी इकाई समान होती है कार्य के? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऊर्जा की। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। दोनों की इकाई क्या होती है? जूल। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है प्रत्यावर्ती धारा का धन व ऋण चक्कर के मध्य स्तर के सापेक्ष अधिकतम मान कहलाता है। क्या कहलाता है? समय अंतराल, प्रभावी मान, आयाम या औसत मान। तो ऐसी होती है उसका धन व ऋण चक्कर के मध्य स्तर के सापेक्ष अधिकतम मान क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर फटाफट से बताइए।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आयाम कहलाता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि चलते समय एक थ्री फेज मोटर का एक फेज उड़ जाए तो निम्न में से क्या घटित होगा? मोटर की गति बढ़ जाएगी, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, मोटर जल जाएगी या मोटर लोड नहीं उठाएगी। तो यदि चलते समय एक थ्री फेज मोटर का एक फेज उड़ जाए तो इनमें से क्या घटना घटित होगी? इसका राइट आंसर हो जाएगा मोटर लोड नहीं उठाएगी। मोटर क्या हो जाएगी? लोड नहीं उठाएगी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, रिपल्सन मोटर की घूर्णन दिशा निम्न में से क्या परिवर्तित करके बदली जा सकती है? स्रोत संयोजन है, रनिंग में स्टार्टिंग संयोजन है, स्टेटर संयोजन या ब्रश स्थिति। तो रिपल्सन मोटर की घूर्णन दिशा को, यहाँ घूर्णन है तो घूर्णन दिशा किस प्रकार से बदली जा सकती है, परिवर्तित की जा सकती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रश की स्थिति को बदलकर। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, ओवरलोड कवाइल जोड़ी जाती है। ओवरलोड कवाइल होती है ओएलसी, जिसे ओएलसी भी बोलते हैं शॉर्ट में। तो ओएलसी जोड़ी जाती है मोटर के समानांतर में, स्टार्टर के समानांतर में, मोटर के श्रेणी में या सप्लाई के श्रेणी में। तो ओएलसी कैसे जोड़ी जाती है, किस प्रकार से जोड़ी जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा सप्लाई के श्रेणी क्रम में जोड़ी जाती है। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा। हंटिंग दोष को दूर करने के लिए प्रयोग की जाती है salient pole, damper winding, interpole या डार्क पोल। तो हंटिंग दोष को दूर करने के लिए इनमें से क्या जोड़ा जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा डैम्पर वाइंडिंग का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ट्रांसफार्मर ऑयल का तापमान कितने डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं बढ़ना चाहिए? 20 डिग्री सेंटीग्रेड, 95 डिग्री सेंटीग्रेड, 150 डिग्री सेंटीग्रेड या 100 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ट्रांसफार्मर ऑयल होता है उसका तापमान कितने डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं बढ़ना चाहिए? करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 100 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक नहीं होना चाहिए। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, सेल प्रकार के ट्रांसफार्मर में पहले कौन सी वाइंडिंग स्थापित की जाती है? प्राइमरी वाइंडिंग, सेकेंडरी वाइंडिंग, कोई भी या इनमें से कोई नहीं। तो सेल प्रकार का ट्रांसफार्मर होता है उसमें सबसे पहले कौन सी वाइंडिंग स्थापित की जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राइमरी वाइंडिंग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, सेंट्रीफ्यूगल स्विच का कार्य क्या होता है? टॉर्क को बढ़ाना, स्टार्टिंग वाइंडिंग को अलग करना, रनिंग वाइंडिंग को अलग करना या गति को कम करना। तो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है उसका कार्य क्या होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा स्टार्टिंग वाइंडिंग को अलग, अलग करना। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
तो दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है 230 वोल्ट सप्लाई से जुड़ा एक हीटर 4.25 एम्पियर लेता हो तो उसके द्वारा ली गई शक्ति क्या होगी? उसके द्वारा शक्ति ज्ञात करना है। शक्ति क्या होगी जब आपको धारा दे रखी है 4.25 एम्पियर व 230 वोल्टेज दे रखा है तो पावर ज्ञात करना है। तो फटाफट से पावर ज्ञात करके बताइए राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से। तो दोस्तों पावर ज्ञात करने का सूत्र क्या होगा जब आपको वोल्टेज व धारा दे रखी हो तो V इंटू आई अर्थात वोल्टेज गुणा धारा। तो वोल्टेज का मान दे रखा है कितना, 230 वोल्टेज, तो 230 गुणा धारा कितनी दे रखी है 4.25 एम्पियर, तो 4.25 इसको गुणा कर लेंगे, दोनों को गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा 977.5 वाट। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। जब आप इन दोनों को गुणा करेंगे तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा स्टार डेल्टा संयोजन का प्रयोग किया जाता है उच्च वोल्टेज निम्न शक्ति के लिए, उच्च वोल्टेज स्टेप अप पावर के लिए, निम्न वोल्टेज उच्च शक्ति के लिए या उच्च वोल्टेज उच्च शक्ति के लिए। तो स्टार डेल्टा संयोजन होता है उसका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वोल्टेज स्टेप अप पावर के लिए। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा लेगिंग पावर फैक्टर को सुधारने के लिए प्रयोग करते हैं, किसका प्रयोग करते हैं? कैपेसिटर का, इंडक्टर का, रजिस्टर का या इनमें से कोई नहीं। तो लेगिंग पावर फैक्टर को सुधारने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कैपेसिटर का, जिसे संधारित्र भी कहते हैं। राइट आंसर होगा ऑप्शन ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा है इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए निम्न में से कौन सा जनरेटर उपयुक्त रहता है? Shunt generator, series generator, compound generator या डिफरेंशियल कंपाउंड जनरेटर। तो राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? इसका राइट आंसर हो जाएगा शंट जनरेटर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा तीन फेज प्रणाली में यदि तीनों फे, तीनों फेजों का पावर फैक्टर व फेज करंट समान हो तो उस पर जुड़ा लोड कहलाता है, क्या कहलाता है? प्रभावी, आभासी, असंतुलित या संतुलित। तो यदि तीन फेज प्रणाली में तीनों फेजों का पावर क्या है, पावर फैक्टर व फेज करंट समान हो तो उस पर जुड़ा लोड क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा संतुलित लोड। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है तापमान का एसआई मात्रक क्या होता है? टेम्परेचर होता है, उसका एसआई मात्रक बताना है। तो फटाफट से बताओ इसका एसआई मात्रक क्या होता है तापमान का। ऑप्शन दे रखा है र्यूमर, सेल्सियस, केल्विन या फारेनहाइट। करेक्ट आंसर कौन सा होगा इनमें से?
तो दोस्तों तापमान का एसआई मात्रक होता है केल्विन। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है ट्रांसफार्मर निम्न में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? इंडक्शन, म्यूचुअल इंडक्शन, इंडक्टेंस या सेल्फ इंडक्टेंस। तो ट्रांसफार्मर होता है वह किस सिद्धांत पर काम करता है, उसका प्रिंसिपल क्या है, किस प्रिंसिपल पर काम करता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा म्यूचुअल इंडक्टेंस पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है प्रतीक व मात्रक साइमन प्रति सेंटीमीटर का संबंध है किससे संबंधित है? प्रतिरोध से, विशिष्ट चालकता से, विशिष्ट परमिएंस से या विशिष्ट प्रतिरोध से। तो साइमन प्रति सेंटीमीटर का संबंध किससे है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा विशिष्ट चालकता से। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा निम्न में से कौन सा लौह चुंबकीय पदार्थ है? इनमें से लौह चुंबकीय पदार्थ कौन सा है? निकिल, तांबा, एल्यूमिनियम या जस्ता। इसका राइट आंसर हो जाएगा निकल क्या है? लौह चुंबकीय पदार्थ। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा पोनी मोटर में पोलो की संख्या सिंक्रोनस मोटर की अपेक्षा रखी जाती है। ऑप्शन इधर रखा एक पोल कम है, दो पोल कम है, एक पोल अधिक या दो पोल अधिक। तो पोनी मोटर में पोलो की संख्या सिंक्रोनस मोटर की अपेक्षा रखी जाती है, कैसी रखी जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दो पोल कम रखी जाती है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा पावर फैक्टर का मान लेगिंग होने पर किसी मशीन की धारा क्या होगी? बढ़ती है, घटती है, स्थिर रहती है या कोई प्रभाव नहीं पड़ता? तो पावर फैक्टर का मान लेगिंग होने पर किस मशीन की धारा क्या होगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बढ़ती है। धारा क्या होती है मशीन की? बढ़ती है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से किस सेल में स्थानीय क्रिया दोष नहीं होता है? लेड एसिड सेल में, डेनियल सेल में, वोल्टाइक सेल में, इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से किस सेल में स्थानीय क्रिया दोष नहीं होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लेड एसिड सेल में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा शक्ति गुणांक निम्न में से किसका अनुपात है? पावर फैक्टर होता है वह किसका अनुपात होता है? फटाफट से बताओ इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किलोवाट प्रति केवीए में। किसका होता है, किसका अनुपात होता है? किलोवाट बटे किलोवोल्ट एम्पियर। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जल टरबाइन अल्टरनेटर की गति रखी जाती है कम, उच्च, अति उच्च या शून्य। तो जल टरबाइन अल्टरनेटर होता है उसकी गति कैसी रखी जाती है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा कम रखी जाती है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, स्क्विरल केज मोटर का पावर फैक्टर होता है शून्य पॉइंट तीन से शून्य पॉइंट पाँच लीडिंग, शून्य पॉइंट सात से शून्य पॉइंट आठ लेगिंग, सी दे रखा है शून्य पॉइंट नौ लेगिंग, डी दे रखा है इकाई। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? स्क्विरल केज मोटर का पावर फैक्टर कैसा रखा जाता है, कितना होता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B. Correct answer क्या होगा? शून्य पॉइंट सात से शून्य पॉइंट आठ लेगिंग रखा जाता है। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, जब कैपेसिटिव रिएक्टेंस का मान इंडक्टिव रिएक्टेंस से अधिक हो तो पावर फैक्टर क्या होगा? शून्य, यूनिटी, लेगिंग या लीडिंग। तो जब कैपेसिटिव रिएक्टेंस का मान इंडक्टिव रिएक्टेंस से क्या है, अधिक है, कैपेसिटिव रिएक्टेंस का मान क्या है, अधिक है, और इंडक्टिव रिएक्टेंस का मान क्या है, कम है, तो पावर फैक्टर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लीडिंग होगा। पावर फैक्टर क्या होगा? लीडिंग। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा, लेड एसिड सेल की प्लेटों के ऐंठ जाने का दोष क्या कहलाता है? कोरोजन, सल्फेशन, सेडिमेंटेशन या बकलिंग। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेड एसिड सेल की प्लेटों में अगर ऐंठ जाने का दोष हो जाता है तो वह क्या कहलाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बकलिंग दोष। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, शॉर्ट सर्किट टेस्ट में ट्रांसफार्मर में किन क्षतियों का मान ज्ञात किया जाता है? कॉपर लॉस का, आयरन लॉस का, फ्रिक्शनल लॉस का या विंडेज लॉस का? राइट आंसर हो जाएगा कॉपर लॉस का। करेक्ट आंसर क्या होगा? ताम्र क्षति का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा, कम्यूटेशन को कम करने के लिए किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? कंपनसेटिंग वाइंडिंग का, इंटरपोल का, उच्च प्रतिरोध ब्रश का या प्रतिरोध तार का? तो कम्यूटेशन को कम करने के लिए इनमें से किसका प्रयोग नहीं किया जाता है? यहाँ नहीं पूछ रहा है तो नहीं किया जाता है, किसका नहीं किया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा उच्च प्रतिरोध ब्रश का। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, छत से पंखे के ब्लेड की न्यूनतम दूरी क्या होनी चाहिए? तीस इंच, तीस एम एम, बारह इंच या बारह सेंटीमीटर। तो छत से पंखे की ब्लेड होती है उसकी न्यूनतम दूरी क्या होनी चाहिए? इसका राइट आंसर हो जाएगा बारह इंच अर्थात एक फीट। करेक्ट आंसर क्या होगा? एक फीट। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, बुकोल्ज रिले निम्न में से किस पर आधारित युक्ति होती है? चुंबक पर, ऊष्मा पर, गैस पर या ताप पर? तो बुकोल्ज रिले होती है वह किस पर आधारित युक्ति होती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा गैस पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन रखा है, एक पूर्ण आवेशित बैटरी का अपेक्षित घनत्व होता है एक पॉइंट बाईस, एक पॉइंट पच्चीस, दो या दो पॉइंट चौबीस। तो एक पूर्ण आवेशित अर्थात फुल पूर्ण चार्जिंग बैटरी का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा एक पॉइंट पच्चीस होता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? एक पॉइंट पच्चीस। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा प्रत्यावर्ती चुंबकीय क्षेत्र का मान प्रत्येक साइकिल में कितनी बार शून्य से अधिकतम तक बदलता है? एक बार, दो बार, तीन बार या चार बार? इसका राइट आंसर हो जाएगा चार बार। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से सबसे कम प्रतिरोध किस पदार्थ का है? इनमें से सबसे कम प्रतिरोध किसका है? पारा का, नाइक्रोम का, जस्ता का या रेजिन का? तो किसका है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जस्ता का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा शुद्ध इंडक्टिव परिपथ में धारा वोल्टेज से रहती है नब्बे डिग्री आगे, नब्बे डिग्री पीछे, इन फेज या आउट फेज। तो शुद्ध इंडक्टिव परिपथ में धारा वोल्टेज से कैसे रहती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नब्बे डिग्री पीछे रहती है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा निम्न में से कौन सा वोल्टेज स्टेप डाउन प्रकार का ट्रांसफार्मर है? वेरियक, करंट, पोटेंशियल या कोई भी नहीं। तो इनमें से कौन सा वोल्टेज स्टेप डाउन प्रकार का ट्रांसफार्मर है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पोटेंशियल ट्रांसफार्मर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा स्लिप्ड रिंग आउटपुट में प्रदान करते हैं प्रकाश, ऊष्मा, एसी या डीसी। तो स्लिप्ड रिंग होते हैं वे आउटपुट में क्या प्रदान करते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा एसी अर्थात अल्टरनेटिंग करंट। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा ट्रांसफार्मर कोड की अधिकतम मोटाई रखी जाती है, कितनी रखी जाती है? एक एम एम, शून्य पॉइंट पाँच एम एम, शून्य पॉइंट पैंतीस एम एम या शून्य पॉइंट नौ एम एम। तो करेक्ट आंसर बताइए कौन सा होगा, कितनी रखी जाती है? तो दोस्तों एक एम एम रखी जाती है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक पाँच सौ वाट दो सौ पचास वोल्ट वाले लैंप का प्रतिरोध क्या होगा? प्रतिरोध ज्ञात करना है, जब आपको पावर दे रखी है वो वोल्टेज दे रखी है, तो फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, फटाफट से बताओ। तो दोस्तों जब इसको सोल्व करेंगे तो इसका सूत्र क्या होगा? आर बराबर वी का स्क्वायर बटे पी, अर्थात वोल्टेज का वर्ग बटे पावर। तो वोल्टेज कितना दे रखा है? 250 वोल्टेज, तो 250 गुणा 250 बटे पावर कितना दे रखा है? 500, तो 500, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो जाएगा, 5 यहाँ कितनी बार चला जाएगा? 5 बार, तो बचेगा क्या? 25 गुणा 5, और अर्थात इनको गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? 125। करेक्ट आंसर क्या होगा? 125 ओम। तो राइट आंसर हो जाएगा 125 ओम। तो किस ऑप्शन में दे रखा है दोस्तों? यहाँ किसी भी ऑप्शन में नहीं दे रखा है, यहाँ मिसप्रिंट है तो यहाँ 125 कर लेना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कितना हो जाएगा? 125 ओम। तो, तो दोस्तों यहाँ 1500 क्वेश्चन की सीरीज कंप्लीट हो चुकी है। यह सीरीज आपको कैसी लगी वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके ज़रूर बताना है और सभी दोस्तों को एक बार लाइक व शेयर ज़रूर कर देना है। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लेना, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना। Thank you.